Big Dragon के पिछले एपिसोड में हमने देखा ओंग और मगॉन एंगेज होते हैं। याय घर जा रहा होता है और उसे रास्ते में मकॉन दिखता है कोई लड़की के साथ। याय मकॉन को अटैक करता है। इस एपिसोड में हम देखते हैं कि मकॉन एक्चुअली में चेरी को फाइट करने का ट्राई कर रहा था, पर उसमें वो बहुत मेहनत नहीं कर रहा था। याय मकॉन को कहता है कि उसे वो लड़कियों के बारे में भी सोचना चाहिए। मकॉन उसे कन्फ्रंट करता है, तुम ऐसा कह रहे हो उन लड़कियों के लिए या तुम मुझे लाइक करते हो इसलिए? जवाब दो। मकॉन याय को पुश करता है, जवाब दो। बारिश गिरती है। याय कहता है, अगर मुझे वीडियो डिलीट करने का वेट नहीं करना पड़ता तो मैं कब का चला गया होता। आई हेट यू. और वो मकॉन को पंच करता है। मकॉन खड़ा होकर याय को पंच करता है। वो उसके ऊपर चढ़ जाता है। क्या तुम श्योर हो कि अगर वो क्लिप्स नहीं होती तो तुम चले जाते? याय चिल्लाता है, हाँ, अब तुम लीक कर दो तो भी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मकॉन उसे पंच करने जाता है पर नहीं करता। याय खड़ा हो जाता है। मकॉन कहता है, अगर तुम चाहते हो कि मैं वो वीडियोस डिलीट करूं तो तुम्हें मेरे साथ आना होगा। याय का वॉइस ओवर आता है, मुझे मकॉन से एग्जैक्टली क्या चाहिए? वो मकॉन के घर जाते हैं। अगली सुबह याय मकॉन के बेडरूम में जागता है। मकॉन ने एक नोट रखी होती है, ये पहनो, स्माइली फेस। याय नोट देख के स्माइल करता है। वो ड्रेस होके किचन में आता है। मकॉन ब्रेकफास्ट बना रहा होता है। वो याय को वेट करने का कहता है। याय किचन टेबल पे बैठता है। मकॉन कहता है, और तुम्हारे कपड़े मैंने वॉश में डाल दिए हैं पर वो अभी ड्राई नहीं हुए। वो stir fry noodles with crab serve करता है। वो याय को बताता है कि ये मेरी मॉम की रेसिपी है, इसमें सीवीड भी है, एकदम यमी। याय सिर्फ देखता रहता है। मकॉन कहता है, ऐसा मुंह क्यों बना रहे हो, तुम्हें नहीं चाहिए? वो प्लेट लेने जाता है। याय उसे रोकता है, मैं खाऊंगा। मकान कहता है, तुम दुखी लग रहे थे, मुझे लगा तुम्हें नहीं चाहिए, मैंने दिल से बनाई है। याय कहता है, ठीक है, मैं खा रहा हूँ। मकान उसे सर्व करता है। वो कहता है, अगर मेरी मॉम ने ये देखा तो वो बहुत खुश हो जाएंगी। अगर कोई कहता है कि ये डिलिशियस है, वो याई को खिलाता है। याई स्माइल करता है। ब्रेकफास्ट करने के बाद मकान डिशेस साफ करता है। याई कहता है, मैं बिलीव नहीं कर सकता कि तुम कुक कर सकते हो। मकान पूछता है, क्या मैं ऐसा कोई लगता हूँ जो कुक ना कर पाए? याई कहता है, वेल नॉर्मली तुम ड्राफ्ट्स ड्रॉ कर रहे होते हो, तो मुझे नहीं पता था कि तुम कुक भी कर सकते हो और ये अच्छे से कर सकते हो, पर तुमने चीट भी किया, इतना सारा सीवीड डाला, कुछ भी टेस्टी लगेगा। मकान कहता है, ठीक है, तुम्हारी मर्जी। याई पूछता है, तुम यहाँ अकेले रहते हो? मकान कहता है, हाँ, मेरे मॉम और डैड टाउन से बाहर रहते हैं, वो कभी कभी बैंकॉक आते हैं। याई कहता है, तो तुम अकेले होंगे ना? मकान कहता है, नहीं, या तुम्हें डर लगता है कि मैं अकेला होऊंगा तो तुम मेरे साथ रहने क्यों नहीं आ जाते ताकि मैं अकेला ना रहूं? याय मना करता है। मकान फर्स्ट एड किट लाता है। याय थोड़ा रेजिस्ट करता है पर वो मकान को रेमेडियल क्रीम लगाने देता है। मकान का ख़त्म होने के बाद याय कहता है, तुम्हें भी ब्रूज है। मकान रेजिस्ट करता है पर याय कहता है, जिद मत करो। मकान एसडी कार्ड लाता है और याय को देता है, मैंने ये कब का डिलीट कर दिया है और जो मैंने ड्राइव के बारे में कहा था वो नकली था। याय कहता है, मुझे नहीं चाहिए, फेंक दो। मकान पूछता है क्यों? याय कहता है, वेल मुझे नहीं रखना है। याय एसडी कार्ड पैकेज पे स्टिकर देखता है। वो पूछता है, ये ड्रैगन स्टिकर क्यों है? मकान कहता है, तुम बहुत पूछो मत, तुम्हें नहीं चाहिए ना, क्यूट है, मैंने खुद ही बनाया था। तो मैं शावर लेने जा रहा हूँ, क्या कोई मुझे ज्वाइन करेगा? याय मना करता है। याय अपने फ़ोन पे होता है। मकान कहता है, मैं यूनिवर्सिटी पे जा रहा हूँ पर तुम्हें आने की ज़रूरत नहीं है, मैंने खाना ऑर्डर कर लिया है, लेना मत भूलना। याय कहता है, मुझे लगा तुम वो लड़की को मिलने जा रहे हो। मकान उसके साथ बैठता है। जेलस हो? याय कहता है, कौन जेलस है, क्यों जेलस होगा? मकान कहता है, मैं उसके साथ था, हम बाहर पे मिले थे, पर ये सीरियस नहीं है, तुम जेलस हो ना? वो याय से उसका फ़ोन मांगता है और अपना फ़ोन नंबर ऐड करता है और अपना इंस्टाग्राम फॉलो करता है। मकान पूछता है, क्या तुम मेरे पे गुस्सा हो? याय कहता है, नहीं। मकान कहता है, लगता है तुम हो। याय कहता है, मैंने कहा मैं नहीं हूँ। मकान उसे टेस्टी स्नैक से टेम्प्ट करता है पर याय वो खाता नहीं है। मकान और इंसिस्ट करता है और याय पूरी स्टिक खा जाता है। वो लोग ऐसे बैठे होते हैं तब मकान की मॉम आती है। याय मकान को बताता है। मकान कहता है, मॉम आप यहाँ क्यों आए हैं? याय पूछता है, क्या वो तुम्हारी मॉम है? मकान कंफर्म करता है कि हाँ मेरी मॉम है। याय नमस्ते करता है। मकान उसकी मॉम को बाहर ले जाता है। वो पूछता है, आप यहाँ क्यों आए? मॉम कहती है, मैं तुम्हें सरप्राइज करने आई। मैं बैंकॉक पे। मकान उन्हें इंटरप्ट करता है, हम नीचे जाके बात करते हैं, चलो। मकान और उसकी मॉम के जाने के बाद याय नीचे आता है और देखता है सब इधर उधर है। उसे आइडिया आता है और वो पार्क और पोंग को फोन करता है। पार्क और पोंग मैचिंग कपड़ों में सफाई करने में मदद करने आते हैं पर उन तीनों में से किसी को भी सफाई करना एक्चुअली में आता नहीं है। पार्क पोंग को पूछता है, हे तुम्हें लगता है कुनियाई ने कुछ गलत मेडिकेशन ले ली है? नॉर्मली वो तो कुछ भी क्लीनिंग नहीं करते हैं, वो मेड्स को हायर करते हैं। पोंग कहता है, हाँ बराबर, या कुनियाई। याय उनको इंटरप्ट करता है। पार्क कहता है, कुछ नहीं कुछ नहीं कुनियाई। याय पूछता है, हाँ आपको क्या हुआ है? मैं आपको बताने वाला था कि एक बजने आया, मैं बाकी सब कर लूँगा और मेरा शर्ट लाने के लिए थैंक्स. पार्क और पोंग जाते हैं और याय बाकी की सारी सफ़ाई कर देता है। वो अपने काम से बहुत प्लीज्ड होता है और उतने में कोई डोर बेल बजाता है। वो जाके देखता है तो वो होंग होती है। होंग पूछती है, पी मकौन यहाँ पे है? याय कहता है, मकौन वो अभी यहाँ पे नहीं है। होंग कहती है तो मुझे कुछ लेना है। और वो अंदर आती है। वो मकौन के बेडरूम में जाके दो बॉक्सेस लेती है। याय उसे पूछता है, तुम होंग हो ना? होंग कहती है हाँ। याय पूछता है तो तुम मकौन से क्लोज हो? मैंने तुम्हें उस दिन मकौन के साथ कैफ़े में देखा था। होंग कहती है हाँ मैं हूँ। हम एक दूसरे को बचपन से जानते हैं। लगता है उन्होंने आपको बताया नहीं है। होंग बॉक्सेस लेके चली जाती है। याय वो ड्रॉअर में चेक करता है। उसमें होंग और मकौन के पुराने पिक्चर्स होते हैं। होंग रेस्टोरेंट में नदीर का वेट कर रही होती है। होंग पूछती है, तुम कहाँ थी? नदीर कहती है, मैंने एग्ज़ाम्स लिए। तीन सब्जेक्ट्स थे। कितना कंफ्यूजिंग था। मैं पास तो हो जाऊँगी, पर मेरा सर एक्सप्लोड हो जाएगा। पर लकीली मेरे पास एक अच्छा सीनियर है। उन्होंने मुझे सारे पेपर्स दिए। हैंडसम है, पढ़ाई में भी अच्छा है, काइंड और रिच भी है, एकदम परफेक्ट। होंग कहती है, तुम्हें उस पर कोई सीक्रेट क्रश तो नहीं है ना मैं? या मैं कहूँ नादिया? नादिया कहती है हाँ, पर आप मुझे मैं बुला सकती हैं, ये स्पेशल है तो मैं सिर्फ आपको बुलाने दूंगी। होंग नदियर को गिफ्ट देती है। वो बॉक्स में एक ब्रेसलेट होता है। नादिया पूछती है, आपको क्या हुआ है? होंग साइलेंट हो जाती है। थोड़ी देर के बाद वो कहती है, वेल इट्स ओके। नादिया कहती है, आपके फेस को ही देखो, ये ओके नहीं है। मुझे पता है आप ओके नहीं हो आपकी फैमिली की वजह से, पर इट्स ऑल राइट, आप स्ट्रेस मत लो, चलो हम कुछ खाते हैं। याय मकौन के घर पे अपने आप को याद करा रहा होता है। वो उसकी गर्लफ्रेंड नहीं है, वो सिर्फ एक जूनियर है। वो मकौन को कॉल करने उसका कांटेक्ट ढूंढता है। फिर उसे मकौन के इंस्टाग्राम पे दिखता है कि वो आर्किटेक्चर बिल्डिंग में है। फैकल्टी ऑफ आर्किटेक्चर पे विनर अनाउंस हो रहा होता है 2022 बेस्ट मॉडल अवार्ड का, जिसको 10,000 बाथ अवार्ड मनी मिलेगा। जैसे ही विनर अनाउंस होने वाला होता है, याय आता है। वो ऑकवर्डली एक्सक्यूज मी करके चला जाता है। मकौन उसे फॉलो करता है। तुम्हें क्या हुआ है? तुम यहाँ तक मुझे मिलने आए? इतना मिस करते हो? याय टर्न होता है। मकौन नोटिस करता है कि वो गुस्से में है। वो कहता है, मैं सिर्फ मजाक कर रहा था। ठीक है, तुम्हें भूख लगी है? चलो हम खाने जाते हैं। क्या खाना है? तुम्हारी मर्जी। याय कहता है, वो होंग, वो तुम्हारी गर्लफ्रेंड है ना? मकौन कहता है, हे नहीं, वो नहीं है। याय कहता है, अगर वो नहीं है तो कहो कि नहीं है। तुम हेजिटेट क्यों करते हो? इसका मतलब क्या है? मकौन याय का हाथ लेता है, है मैं अपनी प्रॉब्लम से डील कर लूँगा और उसके बाद तुम्हें बताऊंगा। मैं तुम्हें सब बता दूंगा, आई प्रॉमिस। याय कहता है, तुम अभी मुझे नहीं बता सकते? मकौन कहता है, नहीं, मैं रेडी नहीं हूँ। याय कहता है, तुम क्यों रेडी नहीं हो? क्या तुम चाहते हो कि मैं खुद ढूंढ लूँ? तुम मुझे बताओ उससे पहले तुम मुझे कुछ भी बता सकते हो। क्या वो तुम्हारी फेवरेट है? वो तुम्हारे रूम में आ सकती है। मकौन कहता है, मैं प्रॉब्लम से डील कर लूँगा जितना जल्दी हो सके। याई कहता है, तुम्हें पता है मुझे तुम्हारे बारे में यही बिल्कुल नहीं अच्छा लगता, तुम्हारे बारे में मुझे कुछ भी नहीं पता, बाद में पता चलना वो बकवास होता है। तुम्हें पता है क्यों? क्योंकि तुमने मुझे चांस भी नहीं दिया तुम्हें कोई एडवाइस देने का। मकॉन कहता है, तो इसका मतलब है कि अगर मैं तुम्हें बताता हूँ तो तुम वह हैंडल कर पाओगे, है ना? थोड़ी देर के बाद याई कहता है, ये कुछ ना जानने से ज़्यादा अच्छा है। मकॉन कहता है, होंग मेरी फियांसे है, जब मैं यूनिवर्सिटी फिनिश करता हूँ तो मुझे उससे शादी करनी है, हम एक दूसरे को लव नहीं करते हैं तो भी। तुम ये प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करोगे? याई कहता है, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? मकॉन कहता है, अगर मैं तुम्हें बताता तो तुम चले जाते, मैं तुम्हें लूज नहीं करना चाहता। याई याई कहता है, तो मुझे इसके बारे में कब पता चलता? कल जब तुम्हारी शादी हो जाती या उस दिन जब तुम गायब हो जाओ? क्या ऐसे मुझे पता चलेगा? कब मुझे पता चलता? मकॉन कहता है, तो इसका मतलब मैंने तुम्हें जो भी कहा तुम्हें कुछ समझ नहीं आया। याई कंप्लेन करता है, मुझे ही ऐसा क्यों होता है? इतना मुश्किल है सच बताना। तुम्हें पता है इससे पहले मेरी लाइफ बहुत अच्छी थी और उसके बाद तुम आए। मकॉन कहता है, तो अगर तुम्हें इससे इतनी तकलीफ होती है तो जाओ, अगर मेरे साथ रहने से तुम इतने दुखी होते हो तो तुम जा सकते हो। याई कहता है, हाँ ऐसा ही, कोई भी प्रॉब्लम हो उसको कट ऑफ ही कर दो। मकॉन कहता है, मैं हूँ, मैं प्रॉब्लम हूँ, मैं नहीं चाहता कि तुम मेरे जैसे प्रॉब्लम के साथ रहो। याई कहता है, रिलेशनशिप्स ऐसे कट ऑफ नहीं की जाती, तुम मुझे बताओ कि तुम क्या सोच रहे हो ताकि मुझे पता चले कि तुम्हें कैसे हेल्प करूं। मकॉन कहता है, और जब मैं तुम्हें सच कहता हूँ क्या तुम सुनते भी हो? तुम पूछते रहते हो और फ्रैंकली तुम्हें अपनी फीलिंग्स की ही पड़ी है। तुम सेल्फिश हो, तुम्हें पता है? तुम्हें ऐसी फीलिंग से डर लगती है, तुम्हें स्ट्रेस से डर लगता है, पर तुम मेरी फीलिंग्स के बारे में तो केयर ही नहीं करते। तुम्हें कोई पड़ी नहीं है कि ये बकवास प्रॉब्लम मैं कब से कैरी कर रहा हूँ और तुमने मुझे फोर्स किया तुम्हें बताने का, और जब मैंने तुम्हें बताया तो तुम हैंडल नहीं कर सकते। बताओ मुझे, क्या तुम ये हैंडल कर सकते हो? हाँ या ना, बताओ। याई कन्फेस करता है, मुझे नहीं पता। मकॉन कहता है, फनी है ना, तुम्हें ही तुम्हारा आंसर नहीं पता है। याई कहता है, तुम्हें मुझसे क्लैरिटी चाहिए, पर तुम्हें भी कहाँ पता है, अब कौन सेल्फिश है। याई चला जाता है। याई पार्क और पोंग के साथ ड्रिंक करने जाता है। याई ड्रिंक करता है और पार्क और पोंग इसे रोकते हैं। नाइन आता है, पार्क और पोंग नाइन को ग्रीट करता है। पोंग कहता है, हमें नहीं पता कि कुनियाई के साथ क्या हुआ, इनको देखो। याई सिंगर से माइक लेके सारी ऑडियंस को कहता है, आज मैं उस एक इंसान के लिए गाने वाला हूँ जिसने मेरी लाइफ बदल दी। पहले मैं मूडी था, हॉट टेम्पर्ड और अपना ही सोचता था, मुझे सिर्फ अपनी ही पड़ी थी, अब मैं शांत हूँ, दूसरों की सुनता हूँ और ये पर्सन मुझे बेटर बनाता है। उतने में मकौन आता है, यह कंटिन्यू करता है। अनफॉर्चुनेटली ये फीलिंग्स को मिटाना होगा क्योंकि कोई और आ गया है और उसको मुझसे दूर ले गया। अब मैं क्या करूं? मैं तो सिर्फ यहाँ खड़ा रह के मुस्कुरा सकता हूँ और उसे जाने दे सकता हूँ। वो सॉन्ग गाता है, सॉन्ग खत्म होने के बाद वो गिर जाता है। नाइन उसको पकड़ने जाता है। मकौन ये देख के रोता है और वो चला जाता है। अगली सुबह या यूनिवर्सिटी के लिए तैयार होता है। वो देखता है कि नाइन अभी भी सो रहा है और उसे ब्लैंकेट उठाता है। किचन में उसके डैड वेट कर रहे होते हैं। वो उसे जाने से रोकते हैं। तुम कहाँ पे ड्रंक हुए पूरी रात? नाइन को तुम्हें ड्रॉप ऑफ करने क्यों आना पड़ा? याई कहता है, नाइन के बार पे। और आपने उसे मेरे रूम में क्यों सोने दिया? ये घर में बहुत सारे रूम्स हैं। डैड कहते हैं, और तुमने रूम में कुछ तोड़फोड़ की होती तो तब मैं क्या करता? और नाइन ने खुद ही तुम्हारा ध्यान रखा है। वो जाने वाला होता है, तब आंटी ली इंटरप्ट करती हैं, तुम यूनिवर्सिटी पे जा रहे हो, पहले हमारे साथ कुछ खा के जाओ। याई कहता है, नो। डैड कहते हैं, कम ऑन, उन्होंने तुम्हें इनवाइट किया है, तुम ये ले क्यों नहीं रहे हो? याई कहता है, आज सेमेस्टर का पहला दिन है, मुझे अपने फ्रेंड्स को मिलने जाना है, बाय। याई जाता है, पार्क और पोंग उसे फॉलो करते हैं। यूनिवर्सिटी पे याई के फ्रेंड्स कंप्लेन करते हैं कि वो पूरा टाइम अनअवेलेबल था। एक फ्रेंड पूछता है, ए तुम ठीक हो? फोर्थ ईयर का पहला दिन है और तुम बिल्कुल भी हैप्पी नहीं हो। याई कहता है, ओए मैं ठीक हूँ, मैं सिर्फ टायर्ड हूँ, बहुत ड्रिंकिंग किया था कल रात। उसे मकौन का मैसेज आता है, तुम क्या कर रहे हो? वो रिप्लाई नहीं करता। रात को नाइन याई को पिकअप करने आता है और वो एक रेस्टोरेंट पे जाते हैं। याई खाने का फोटो लेता है, नाइन पोज कर रहा होता है। याई कहता है, आपने पोज क्यों किया है? मैं खाने का फोटो ले रहा हूँ। याई नाइन का भी फोटो लेता है। याई खाना स्टार्ट करता है। नाइन नोटिस करता है कि उसके शोल्डर पे एक इंसेक्ट है और उसे बताता है कि उसके शोल्डर पे कैटरपिलर है। याई ऊपर नीचे होता है। नाइन उसे कहता है, तुम शांत रहो, मैं निकालता हूँ। वो कैटरपिलर को निकाल के याई को बताता है, देखो कितना बड़ा है। याई कहता है, क्यों मुझे दिखा रहे हो? नाइन कैटरपिलर को बाहर छोड़ के आता है। क्या हुआ, अभी भी कैटरपिलर से डरते हो? मुझे अभी भी याद है एलिमेंट्री स्कूल में तुम कितना ज़्यादा रोए थे। याई कहता है, अरे याद मत कराओ, मेरे दिमाग में चिपक गया है। नाइन हंसता है। याई पूछता है, आप क्यों हंस रहे हो? नाइन कहता है, अगर वो कैटरपिलर नहीं होता और बटरफ्लाई होता तो तुम्हें तो भी डर लगता। याई कहता है, बटरफ्लाई? किसको बटरफ्लाई से डर लगेगा, वो तो ब्यूटीफुल होते हैं। नाइन हंसता है और कहता है, मुझे ये थोड़ा क्यूट लगता है। याई और नाइन खाना एंजॉय करते हैं। मकौन याई को कॉल कर रहा होता है और वो दूर से देखता है कि नाइन याई को किस कर रहा है। और यहाँ पे Big Dragon का फिफ्थ एपिसोड ख़त्म होता है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा। ये वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को Subscribe कीजिए। मैं आपको अगले वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय।